Hello guys and welcome back to my channel. तो दोस्तों आप सब कैसे, आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आप सबको तो थंबनेल और टाइटल देख के पता चल ही गया होगा कि आज इस वीडियो में आप सबको क्या बताने वाला हूँ। तो वीडियो में आप बने रहें और मैं आज के वीडियो में बताने वाला हूँ कि JCB में हाइड्रोलिक फ़िल्टर कितना होता है और कहाँ कहाँ होता है। तो उससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे आने वाले हर नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचे। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। तो चलते हैं वीडियो में, आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों अभी हम दिखाते हैं आप सबको कि हाइड्रोलिक फ़िल्टर कितना होता है और कहाँ कहाँ होता है। तो आप सबको तो मालूम है कि JCB में लेफ़्ट साइड में यानी बाएँ साइड में हाइड्रोलिक का टैंक होता है और उधर ही फ़िल्टर होता है। तो इसमें से कितना फ़िल्टर होता है वो आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैंने स्टेबलाइज़र पे JCB को खड़ा कर दिया है ताकि दिखाने में आसान हो। तो चलते हैं दोस्तों। तो ये जो दिख रहा है ना, ये होता है मेन फ़िल्टर, ठीक है, हाइड्रोलिक का। मैं सिर्फ इधर हाइड्रोलिक फ़िल्टर का बात कर रहा है। मशीन में टोटल बहुत सारे फ़िल्टर है, लेकिन मैं इसमें सिर्फ हाइड्रोलिक फ़िल्टर का बात कर रहा हूँ। तो ये जो दिख रहा है ये मेन फ़िल्टर होता है और इसके बगल में, इसके बारे में भी बहुत लोगों को मालूम नहीं है, सोचते हैं कि ये हाइड्रोलिक डालने के लिए इधर से रास्ता है और इसका ये ढक्कन होता है, लेकिन ये ढक्कन में भी एक फ़िल्टर होता है दोस्तों, जिसको हम बोलते हैं सेकंड फ़िल्टर, ठीक है। तो ये मेन फ़िल्टर होता है और ये सेकंड फ़िल्टर जिसमें से बहुत छोटा फ़िल्टर होता है और एक थर्ड फ़िल्टर होता है, यानी कि हाइड्रोलिक में तीन फ़िल्टर होता है। तो चलिए देखते हैं तीसरा फ़िल्टर कहाँ है। तो अभी सबसे पहले हमको जाना पड़ेगा मशीन के नीचे और आपको दिखाते हैं मशीन के नीचे फ़िल्टर तीसरा कहाँ होता है, ठीक है। तो दोस्तों हम आ चुके हैं मशीन के नीचे। तो आप सबको बता दें कि ये टाकी है ना, उसके नीचे ये इधर पट्टी लगा हुआ है लोखंड का। तो इसके अंदर एक फ़िल्टर रहता है, अभी हम आपको सही से दिखा नहीं पाएंगे, लेकिन इधर एक फ़िल्टर रहता है जिसको थर्ड फ़िल्टर बोलते हैं। तो मशीन में टोटल मशीन में टोटल तीन फ़िल्टर होता है, जिसको मैंने आपको अच्छे से डिस्क्राइब करके बता दिया है कि मेन फ़िल्टर, सेकंड फ़िल्टर और थर्ड फ़िल्टर, यानी कि एक ही टाकी के अंदर तीन फ़िल्टर होता है।